नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आपके railway group D और NTPC-2 एग्जाम को देखते हुए हमने आपके लिए पिछले सालों की पेपर की सीरीज को स्टार्ट किया है। आज हम आपको रेलवे NTPC जो CBT 1 आपका 2021 में संपन्न हुआ था, उस पेपर की आज हम आपको REASONING के क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। देखिए आपको group D के पेपर की REASONING भी करा रहे हैं और NTPC CBT 1 पेपर की भी आपको REASONING करा रहे हैं। ये NTPC CBT 1 पेपर की REASONING का छठवां वीडियो है। इसके पहले भी हमने आपको इसी प्रकार के 5 वीडियोज कराए हुए हैं, उसे आप लोग प्ले स्टोर में जाकर के देख लीजिएगा। इस सेट में REASONING के लगभग 27 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए प्रयास करिए कि आप इन 27 प्रश्नों में से कितने क्वेश्चन को सही कर पाते हैं। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, उस संख्या का आपको चयन करना है जो इस श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। ये आपको सीरीज दी गई है 14 2 28 3 84 4। इसके बाद नीचे आपको 4 ऑप्शन दिए गए हैं। प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर अगर आप सीरीज को आगे बढ़ाएंगे तो कौन सा ऑप्शन आपके हिसाब से सही हो सकता है। चलिए प्रयास करिए समय लेकर के। सबसे पहले एक बार आप लोग आप यहाँ पर देख रहे हैं इसके अंतर्गत दो आपको सीरीजें दिख रही होंगी। एक तो यहाँ पर देखिए जो ऑड वाले स्थान है 14 28 84, ये अलग सीरीज चल रही है, और इवन वाले स्थान पर 2 3 4। अगर नेक्स्ट वाले पद की बात करेंगे तो प्रश्नवाचक चिन्ह के बगल वाला जो पद होगा यहाँ पर 5 आएगा, लेकिन 5 आपसे नहीं पूछा है, उसके पहले वाला पूछा है। तो कैसे आपको मिलेगा? इस 14 वाली सीरीज से मिलेगा। 14 28 84 को समझिए। देखिए 14 में अगर 2 का मल्टीप्लाई करेंगे बगल वाली संख्या का तो 28 आपको मिल जाएगा। 28 में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 84 आपको मिल जाएगा, और 84 में 4 का मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रश्नवाचक चिन्ह वाली संख्या आ जाएगी। तो 84 में 4 का मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 336। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो जो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए एक पैटर्न आपको दिया गया है, उसको आपको ध्यानपूर्वक अध्ययन करना है और उस संख्या का आपको चयन करना है जो नीचे आपको इस सीरीज में इस स्थान पर आएगी। ठीक है, तो पहले दोनों आपको पैटर्न को ध्यान से समझिए, फिर तीसरे पैटर्न का आपको उत्तर देना है। बढ़िया क्वेश्चन है, करने का प्रयास करिए आप लोग। देखिए आपको समय दिया जाता है 5 से 6 सेकंड का कि सबसे पहले आप अपने दिमाग को इस प्रश्न के ऊपर लगा सकें। यहाँ पर आप देख रहे हैं पहले आपको षटभुज की आकृति मिल रही है, इसका मतलब इसमें 6 भुजाएं हैं, और यहाँ पर त्रिभुज आपको दिया गया है, इसमें 3 भुजाएं हैं। ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पर 24 लिखा गया है, 15 लिखा गया है। अगर इसमें हम 4 का मल्टीप्लाई कर दें पहले वाले में और दूसरे वाले में 5 का मल्टीप्लाई कर दें तो आपको मिल जाएगा छः चौको चौबीस और तीन पचे पंद्रह।
समझ गए आप? तो चार का मल्टीप्लाई करिए पहले पद में और पाँच का मल्टीप्लाई करिए दूसरे पद में, तो आपको सारी संख्याएँ मिलती चली जाएंगी। इसी प्रकार से दूसरा पैटर्न को समझते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरे पैटर्न पर पाँच भुजा की आकृति है और दूसरी चार भुजा की है। तो फिर से उसी प्रकार से आपको पहले वाले में चार का मल्टीप्लाई करना है और दूसरे वाले में पाँच का। तो चार पंचे बीस और पाँच चौको बीस, ये दोनों सेम सेम आपको मिल जाएंगी। इसी प्रकार से तीसरे पैटर्न पर जाएंगे तो ये चार भुजा की आकृति है, उसके बगल में तीन भुजा की है। तो उसी प्रकार से इसमें चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए और दूसरे वाले में पाँच से, तो ये बनेगा सोलह और ये बनेगा पंद्रह। तो सोलह पंद्रह वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। समझ गए आप? जितनी भुजाएं हैं उसमें आपसे पहले वाले में चार से मल्टीप्लाई करना है और दूसरे वाले में पाँच से मल्टीप्लाई करना है, उत्तर आपको मिल जाएगा। तो पैटर्न अगर आप समझ गए तो उत्तर आप आसानी से निकाल लेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, उस पद की आपको पहचान करना है जो निम्न श्रेणी से संबंधित नहीं है। मतलब ये आपको सीरीज जो दी गई है, पहला पद, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इन पांच पदों में एक सीरीज जो है वो गलत रखी गई है। मतलब अगर पैटर्न आप फॉलो करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ गलती नजर आएगी। तो किस पद में आपको गलती नजर आ रही है, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। चलिए सोचने का प्रयास करिए। सबसे पहले हम आपको बताने का प्रयास करते हैं कि पहले आप अल्फ़ाबेट की सीरीज को देखिए। टी हमारा किस स्थान पर होता है? बीसवें स्थान पर। टी से एक कम किया गया, एस हमारा उन्नीसवें स्थान पर होता है, आर होता है अठारह स्थान पर, क्यू होता है सत्रह स्थान पर और पी होता है सोलह स्थान पर। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये अल्फ़ाबेट की सीरीज तो एक एक कम हो रही है, इससे आप पता नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल सही चल रही है। अब यहाँ पर देखिए लास्ट वाले पद को तीन छः नौ बारह पंद्रह को देखिए, तीन में तीन में तीन जोड़ेंगे छः, छः तीन नौ, नौ तीन बारह और बारह तीन पंद्रह, ये भी सही जा रही है। अब हमको पहले पद को देखना है। यहाँ पर देखिए दो है, पाँच है, ग्यारह है, सोलह है, तेईस है। गलती इसी पद में हो सकती है, बाकी दोनों पद तो हमने देख लिए, वो तो सही जा रहे थे। अभी इसमें आप देखने का प्रयास करिए। अगर आप अभाज्य संख्याओं को जानते हो तो अभाज्य संख्या को लिखना स्टार्ट करेंगे तो दो से देखिए प्राइम नंबर स्टार्ट होता है दो, फिर तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस। इस प्रकार से जो प्राइम नंबर होते हैं जो किसी से नहीं कटते हैं उन्हें कहते हैं अभाज्य संख्या। तो यहाँ पर पहला पद देखिए, ये अभाज्य संख्या रखी गई दो, इसके बाद दूसरी वाली छोड़ दी गई है, फिर अगले पद में इसने पाँच रख लिया, फिर सात छोड़ दिया है, फिर ग्यारह रख लिया है, ग्यारह के बाद में तेरह छोड़ दीजिए तो यहाँ पर सोलह की जगह पर सत्रह आना चाहिए, ठीक है। सत्रह के बाद में उन्नीस छोड़ दीजिए, फिर तेईस आ जाएगा तो बिल्कुल सही है। इसने सत्रह नहीं रखा है, सत्रह की जगह में सोलह रख दिया है, इसलिए सोलह क्यू बारह वाला जो पद होगा, पहला वाला ऑप्शन, वो निम्न श्रेणी से भिन्न पद होगा। समझ गए आप? जो पहला पद के लेटर जा रहे हैं वो सारे के सारे अभाज्य संख्याएं हैं, जिसमें से सोलह जो है वो अभाज्य संख्या नहीं है, सत्रह लिख देता तो सही हो जाता। तो पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। चौथा क्वेश्चन है, एक राष्ट्रीय राजमार्ग पर एक पंक्ति में पैंतीस स्ट्रीट लैंप लगे हैं, मतलब सड़क पर जो लैंप लगे होते हैं, लाइटें लगी होती हैं, उन्हें कहते हैं स्ट्रीट लैंप। तो पैंतीस लगे हैं एक राजमार्ग पर, एक को छोड़कर सभी लैंप जलते हैं, मतलब एक लैंप जो है वो नहीं जलता है। तो दोषपूर्ण स्ट्रीट लैंप दाहिने छोर से पंद्रहवें स्थान पर है, तो बाईं छोर से उसकी स्थिति आपको बतानी है। मतलब टोटल पैंतीस हैं और वो कह रहा है कि दाहिने छोर से जो खराब वाला है, जल नहीं रहा है, उसका स्थान है पंद्रहवां, ठीक है। ये दायां ओर से अगर आप देखेंगे तो वो पंद्रहवें स्थान पर आपको मिलेगा, तो आपको बाईं ओर से बताना है कि उसका स्थान क्या होगा। अब देखिए टोटल पैंतीस हैं, दाईं ओर से पंद्रह आ गया तो पैंतीस में से पंद्रह घटाएंगे बचेगा बीस। बीस का मतलब बीस तो स्ट्रीट लैंप होंगे और ये जो बाईं ओर से होगा वो इक्कीसवें स्थान पर होगा, ठीक है। इधर से भी इसको जोड़ा जाता है, बाईं ओर से भी इसको जोड़ा जाता है और दाईं ओर से भी इसको जोड़ा जाता है, ठीक है, समझ गए आप। तभी अगर आप इक्कीस और पंद्रह को जोड़ेंगे तो ये आपको छत्तीस मिलेगा और छत्तीस में से एक घटा दिया जाता है तो टोटल स्ट्रीट लैंप की संख्या निकल आती है। तो बाईं ओर से पूछेगा तो इक्कीस सही कीजिएगा, दाईं ओर से पूछेगा तो पंद्रह। जब दोनों की बात करेगा जोड़ने के बाद एक घटाया जाता है, इसलिए आपको पैंतीस में जब पंद्रह घटाएंगे तो बीस आ रहा है, लेकिन एक आपको जोड़ना पड़ेगा क्योंकि आपको बाईं ओर से भी इस स्ट्रिप लाइन को काउंट करना पड़ेगा। तो सही ऑप्शन होगा इक्कीसवीं, तीसरे वाले ऑप्शन में लिखा गया है। पांचवा क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जो तीसरे शब्द के साथ में उसी प्रकार से संबंधित है जैसा कि दूसरा शब्द पहले के साथ में है। हिमाचल प्रदेश का संबंध धर्मशाला के साथ में है तो महाराष्ट्र का संबंध आपको बताना है। कैसे करेंगे आप? देखिए जो भी राज्य होता है उसकी अलग-अलग राजधानियां होती हैं। शीतकालीन राजधानी अलग होती है और ग्रीष्मकालीन राजधानी अलग होती है। तो हिमाचल प्रदेश की बात करेंगे तो हिमाचल प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला है। अगर शीतकालीन राजधानी की बात करेंगे तो धर्मशाला है। उसी प्रकार से मुंबई की बात करेंगे तो ग्रीष्मकालीन राजधानी मुंबई है और महाराष्ट्र की शीतकालीन राजधानी जो है वो नागपुर है। तो कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? पहला वाला ऑप्शन सही लग रहा है। आप किसी दूसरे प्रकार से भी इसको कर सकते हैं, नागपुर इसका उत्तर निकल कर आएगा। छठवां क्वेश्चन है, उस अक्षर युग्म की आपको पहचान करनी है जो निम्न समूह से संबंधित नहीं है। अब देखिए यहाँ पर आपको बी और एफ लिखे गए हैं, टी वाई लिखा गया है, एम क्यू लिखा गया है, डब्ल्यू ए लिखा गया है। इसमें से आपको बताना है कि अलग कौन सा है जो समूह से संबंधित नहीं है। कैसे करेंगे आप?
देखिए अल्फ़ाबेट में अगर आप नंबर वाइज देखेंगे तो बी का स्थान जो होता है वो दूसरा स्थान पर होता है और एफ का स्थान क्या होता है, छठवां स्थान होता है, ठीक है। उसी प्रकार से टी का स्थान होता है बीसवां और वाई का स्थान जो होता है अगर बात करेंगे तो पच्चीसवां स्थान होता है। एम की बात करेंगे, एम का स्थान होता है तेरहवां और क्यू का स्थान होता है सत्रह, ठीक है। डब्ल्यू का स्थान कितना होता है तेईस और ए का स्थान होता है एक। तो कुछ आपको दिख रहा है इसमें से कि बताना पड़ेगा आपको। देखिए दो से छः हो रहा है, मतलब चार जोड़ा गया इसमें, समझ में आ गया। इसमें पाँच जोड़ा जा रहा है और इसमें भी चार जोड़ा जा रहा है और तेईस चार सत्ताईस होता है। तो लेकिन अल्फ़ाबेट में तो छब्बीस ही स्थान होते हैं, तो सत्ताईसवां जब बात करेंगे तो वो घूम करके पहले वाले में आ जाएगा। इसका मतलब चार इसमें भी जोड़ा गया, तेईस चार सत्ताईस, सत्ताईस नंबर पर, मतलब जेड के बाद फिर से ए आ गया ना, तो ए का स्थान पहला होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो बीस से पच्चीस हो रहा है। ये पद कौन सा है, टी और वाई में, तो टी और वाई जो है पाँच बढ़ रहे हैं, बाकी सभी चार चार अल्फ़ाबेट की सीरीज में आगे बढ़ रहे हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, टी और वाई जो है इस समूह से अलग दिख रहे हैं। समझ गए आप? चलिए पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। सातवां क्वेश्चन है, उस वेन आरेख का आपको चयन करना है जो निम्नलिखित वर्गों के बीच में एक सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। जैसे कि आपको दिया गया है चींटी, कीट, लोमड़ी और स्तनपायी। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन सबसे पहले आपको दिखाई दे दिया दिए जा रहे हैं और लास्ट वाला एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब ऊपर की ओर चलते हैं क्योंकि तीन ही ऑप्शन आपको एक साथ में दिख पाएंगे और इन तीनों ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन सही ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अब कीट में देखिए, कीट के अंतर्गत चींटियां आती हैं, तो कीट के गोले के अंदर चींटी का गोला होगा और स्तनपायी तो कीट से अलग है ना, तो स्तनपायी के अंदर लोमड़ी आएगा, तो स्तनपायी का गोला अलग होगा, लोमड़ी उसके अंदर अलग से रखी जाएगी। तो ये दूसरा वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। कीट और स्तनपायी का कोई भी संबंध नहीं है, इसलिए दोनों के गोलों को अलग अलग रखेंगे। कीट के अंदर चींटी का गोला रखेंगे और स्तनपायी के अंदर लोमड़ी का गोला रखेंगे, तो दूसरा ऑप्शन सही होगा। आठवां क्वेश्चन है, देखिए फिर से वेन डायग्राम से क्वेश्चन आया है। तैराकी, साइकिल चलाना और व्यायाम में आपको बताना है कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। अब देखिए तीन ऑप्शन आपको ऊपर दिखाए जा रहे हैं, एक आपको नीचे दिखाई दिया जा रहा है, तो बताइएगा कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है, ठीक है। चलिए नीचे वाले को छोड़ दीजिए, इन्हीं तीनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही ऑप्शन है। देखिए व्यायाम के अंतर्गत साइकिल चलाना भी आता है, तैराकी भी आती है, ठीक है। तो व्यायाम का गोला सबसे बड़ा होगा, उसके अंदर तैराकी होगी और साइकिल चलाना, क्योंकि दोनों अलग अलग हैं। भाई तैरने की जगह पर आप साइकिल थोड़े चला सकते हैं, इसलिए तैराकी अलग होगी और साइकिल चलाना अलग होगा, दोनों ही व्यायाम है। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा।
नौवां क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए पैटर्न को आपको देखना है और बताना है प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर कौन सी संख्या आएगी। पहला पैटर्न ये है, दूसरा पैटर्न ये है, तीसरा पैटर्न आपको देखना है। कैसे करेंगे आप? आप लगा चुके हो तो हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे बाहर वाले अगर चतुर्भुज की बात करेंगे तो इसमें चार भुजा हैं, अंदर वाले भी चतुर्भुज में चार भुजा हैं और उसके अंदर तीन लिखा गया, तो इन सबको मल्टीपल कर लीजिए। चार चौको सोलह तीन अड़तालीस, तो यहाँ पर आपको अड़तालीस मिल जाएगा। समझ में आ रहा है पैटर्न। इसके बाद देखिए बाहर वाले में चार भुजा हैं, अंदर वाले में त्रिभुज है, तीन भुजा होगी और अंदर पाँच लिखा गया है, तो पाँच चौको पाँच चौको बीस तेईस साठ, यहाँ पर आपको साठ मिल जाएगा। उसी प्रकार से आपको इस पैटर्न को देखना है, बाहर त्रिभुज है तीन, अंदर त्रिभुज है फिर तीन, लेकिन अंदर चार लिखा गया है, तो तीन त्रिको नौ चौको छत्तीस, कहाँ पर लिखा गया है? लास्ट वाले ऑप्शन। तो इस प्रकार से पैटर्न फॉलो कर रहा था, ऐसे आपको देखना था। अच्छा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा आपको भुजाओं की संख्या पर गौर करना था। दसवां क्वेश्चन है, उस पद की आपको पहचान करना है जो निम्न श्रेणी से संबंधित नहीं है। ठीक है, ये सीरीज आपको दी गई है, इसमें एक पद जो है वो गलत तरीके से रखा गया है। चलिए आप भी करिए, वीडियो को रोक करके प्रयास कर लिया करिए पहले आप लोग, ठीक है, फिर हमारा उत्तर देखने का प्रयास किया करिए। यहाँ पर ए का स्थान अगर देखेंगे तो ए अल्फाबेट में पहले स्थान पर होता है। एफ के स्थान की बात करेंगे तो एफ छठवें स्थान पर होता है, के ग्यारहवें स्थान पर होता है, पी सोलहवें स्थान पर होता है और टी जो होता है बीसवें स्थान पर और जेड होता है छब्बीस स्थान पर। तो यहाँ पर से कुछ आप देख पा रहे हैं, इसमें पाँच बढ़ा, फिर पाँच बढ़ा, फिर पाँच बढ़ा, लेकिन यहाँ पर चार बढ़ रहा है। यहाँ पर पाँच बढ़ना चाहिए था, यहाँ पर इक्कीस वाले लेटर आना चाहिए था, मतलब जहाँ पर टी रखा गया है उसकी जगह पर यू आना चाहिए था। तो गलती तो यहाँ से समझ में आ गई, टी 105 जो है वो गलत रखा गया, यहाँ पर यू होना चाहिए था। अभी 105 सही है कि नहीं सही है ये आपको पता नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर से उत्तर निकाल करके आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, अब हम थोड़ा से देख लेते हैं न्यूमेरिकल वाली सीरीज को। पाँच से ग्यारह हो रहा है तो कितना बढ़ रहा है, छः बढ़ रहा है। ग्यारह से तेरह, ग्यारह से चौबीस हो रहा है तो कितना बढ़ा आगे, तेरह बढ़ा। ठीक है, चौबीस से इक्यावन हो रहा है तो कितना बढ़ा, सत्ताईस बढ़ा। इक्यावन से एक सौ पाँच में चौवन बढ़ा। ठीक है, इसी प्रकार से आप देखिए आगे भी बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पर से आपको समझ में आ गया होगा कि छः दूनी बारह एक तेरह, मतलब दुगने से एक ज़्यादा बढ़ाया गया।
तेरह दूनी छब्बीस, एक सत्ताईस, मतलब दुगने से एक ज़्यादा, तो सत्ताईस दूनी चौवन, एक पचपन यहाँ पर आगे बढ़ाना चाहिए था। मतलब जहाँ पर 105 लिखा गया है यहाँ पर 106 लिखा जाना चाहिए था, पचपन आगे बढ़ेगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो दोनों गलतियां हैं, अल्फ़ाबेट की भी गलती है और न्यूमेरिकल की भी गलती है। टी टी की जगह पर यू होना चाहिए था, 105 की जगह पर 106 होना चाहिए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखना है आपको, कुछ छोटा बड़ा आपको बताया गया है, A B C D E में कौन छोटा है कौन बड़ा है। तो निष्कर्ष में आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से कौन सा निष्कर्ष निकाला जा सकता है। चलिए पहले ऑप्शन से चेक करते हैं। यहाँ पर लिखा गया है सी जो है वो बड़ा है डी से, तो यहाँ पर आप साफ साफ देख रहे हैं सी जो है वो बड़ा है डी से, यहाँ पर स्पष्ट तौर पर ऊपर आपको लिखा गया। लेकिन पहली बात की बात करेंगे, यहाँ पर एक बातें और लिखी गई है, ई बड़ा है सी से, देख रहे हैं ई बड़ा है सी से, ये कैसे हो सकता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं डी जो है वो सी से छोटा है और डी से भी छोटा जब ई है तो ई सी से बड़ा कैसे हो सकता है, तो पहला वाला गलत हो जाएगा। उसी प्रकार से दूसरा देखते हैं, दूसरे वाले में लिखा गया है ए जो है वो ई से छोटा है, मतलब ई बड़ा होगा, तो साफ साफ लिखा गया है ई बड़ा है ए छोटा है, इधर से तो स्पष्ट हो गया ये सही है। अभी दूसरे तरफ से देखते हैं, यहाँ पर लिखा गया है सी बड़ा है और ए छोटा है, सी बड़ा है ए छोटा है। अब देखिए आप आगे की ओर जाएंगे तो यहाँ पर लिखा गया है कि ए जो है वो छोटा है बी से, मतलब बी बड़ा है, और बी से भी बड़ा, बी से भी बड़ा कौन है, सी है, मतलब बी से बड़ा सी है तो ए से बड़ा तो भी सी होगा, तो दूसरा वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। ठीक है, देख लिए निष्कर्ष कौन सा निकल रहा है, दोनों तरह से आपको देख करके इसका उत्तर निकालना पड़ेगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए समन से क्वेश्चन आया है और काफ़ी बड़ा लिखा गया है। A B C D E F G के बारे में आपसे संबंध में कुछ बातें लिखी गई हैं। चलिए वीडियो को रोक करके आप भी डायग्राम की सहायता से इसे लगाना प्रारंभ कर सकते हैं। हम भी आपको बताना स्टार्ट करते हैं। प्रश्न पढ़ेंगे तो काफ़ी समय लग जाएगा, साथ में बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्टिंग होगी ए बी की माँ है, यहाँ से स्टार्टिंग होगी। ए जो है वो बी की माँ है। एक जनरेशन हम लोग ऊपर बढ़ते जाएंगे तो जहाँ पर मेल होगा उसके ऊपर प्लस लगा देंगे, जो फीमेल है उसके ऊपर माइनस लगा देंगे। तो ए जो है माँ है, इसका मतलब फीमेल होगी। बी सी का भांजा है। अब बी सी का भांजा कब होगा, जब ए का कोई भाई होगा। ए का भाई यहाँ पर आपको सी लिखा गया, भांजा है, इस, इसका मतलब प्लस लगा देंगे बी के ऊपर। अब आगे क्या लिखा गया है, सी जो है डी का इकलौता पुत्र है, मतलब कि इकलौता पुत्र है तो इसके ऊपर प्लस लगा देंगे। और डी जो होगा, डी की दोनों संतानें होंगी, ए और सी दोनों होंगे, ठीक है।
अब डी जो है वो बी की नानी है, बी की नानी तो होगी, नानी है इसका मतलब नेगेटिव साइन लगा देंगे, फीमेल के बारे में लिखा है इसने। ई एफ का दामाद है, अभी इसको नहीं बना पाएंगे। एफ की एकमात्र पुत्री है और एफ डी का पति है। एफ जो है वो डी का पति है, मतलब कि यहाँ पर एफ लिख देंगे, इसकी शादी डी के साथ में हुई है, एफ को हम पॉजिटिव कर देंगे। और एफ के बारे में लिखा गया उसकी एक पुत्री है, तो एक पुत्री ए ही है, ए उसकी एक पुत्री है और सी उसका एक पुत्र है। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया है ई जो है वो एफ का दामाद है। अब एक ही पुत्री है तो शादी उसकी होगी किसके साथ में, ई के साथ में, वही तो दामाद होगा, और दो तीन दामाद तो उसके होंगे नहीं कि पुत्री एक है, प्लस लगा देंगे। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है ई का ए से संबंध, ई क्या लगेगा, ए का, तो पति लग रहा है ना, ई का ए का, ई से ए का शादी होगी तो ई पति लगेगा। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा वाला ऑप्शन जो होगा वो इसका सही उत्तर होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें से दोनों पदों के बीच में वही संबंध है जो दिए गए पद युग्म के पदों के बीच में है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, करने का प्रयास करिए। देखिए डी एम ओ और डब्ल्यू एन एल, अब इसके आपको अल्फ़ाबेट में स्थान देखने होंगे। डी का स्थान कौन सा होता है, चौथा स्थान होता है। एम का स्थान होता है तेरहवां और ओ का स्थान होता है पंद्रहवां, ठीक है। डब्ल्यू एन एल की बात करेंगे तो डब्ल्यू का स्थान होता है तेईसवां और एन का स्थान होता है चौदह और एल का स्थान होता है बारह। तो यहाँ पर कुछ आपको समझ में आ रहा है, डी और डब्ल्यू जो है ये अपोजिट संबंध रखते हैं। अगर आप अल्फ़ाबेट में देखेंगे तो डी का स्थान जो पहले से चौथा होगा वही स्थान डब्ल्यू का लास्ट से चौथा है, मतलब डी और डब्ल्यू अपोजिट संबंध रखते हैं। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता तो दोनों का योग सत्ताईस होगा। देखिए तेईस चार सत्ताईस, ऊपर के दोनों पदों को जोड़िए, तेईस चार सत्ताईस, तेरह चौदह सत्ताईस और पंद्रह बारह सत्ताईस। क्योंकि ये तीनों अपोजिट संबंध रखते हैं इसलिए दोनों का योग जो होगा वो सत्ताईस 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 आना चाहिए। इसी हिसाब से आप चारों ऑप्शन को चेक करिए कौन किसका अपोजिट संबंध बन रहा है, आपको चारों ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे। तो ये दूसरा वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा। G H I, G H I में देखेंगे तो जी सातवें स्थान पर, एच नौ आठवें स्थान पर और आई नौवें स्थान पर होता है। इनके अपोजिट लेटर की बात करेंगे तो जी जो हमारा है पहले से सातवें स्थान पर आता है, तो अल्फ़ाबेट के सीरीज में लास्ट से सातवें स्थान पर बीस आता है, बीस मतलब टी आता है। और एस जो है वो लास्ट से उन्नीसवें स्थान पर आता है और ये अठारह। अब इनको भी जोड़ लीजिए, ये भी सत्ताईस सत्ताईस आएंगे, सत्ताईस सत्ताईस सत्ताईस, ठीक है। तो इस हिसाब से आप दोनों प्रकार से उत्तर को चेक कर सकते हैं। देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, एल I T को एक दो तीन लिखा जाता है, लेफ्ट को चार पाँच एक दो लिखा जाता है, वाई ई एल एल को दो दो चार सात लिखा जाता है। तो फ्लाई का आपको कोड बताना है। ये आसान सा क्वेश्चन होता है। यहाँ पर देखिए एल I T का जो कोड है वो एक दो तीन लिखा गया है, लेकिन इधर उधर लिखा गया है। एल का कोई एक स्थान होगा, इसमें से एक दो तीन में से हो सकता है।
आई यहाँ पर से एक दो तीन में से कुछ हो सकता है। इनको आपको इन दोनों की सहायता से निकालने का प्रयास करना है। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो सीखने का प्रयास करिए, नहीं तो आप उत्तर निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए एल आई टी में एल यहाँ पर भी आया है और एल यहाँ पर भी आया, एल यहाँ पर भी आया, लेकिन एल और टी दोनों एक साथ आया है, लेकिन यहाँ पर एल अकेले आया है तो अरे और एल दो बार आया है, तो इसका मतलब जो न्यूमेरिक वैल्यू होंगी वो दो बार आएंगी। एल के लिए दो बार दो दो लिखा गया है, इसलिए स्पष्ट हो गया कि एल हमारा यहाँ पर से दो न्यूमेरिक वैल्यू को रखता है। ठीक है, समझ गए। अगर एल हमारा दो हो गया तो I T जो होंगे वो एक और तीन में से कोई एक संख्या हो सकती है। अब कैसे डिसाइड करेंगे, अब दूसरे वाले में जाइए। देखिए दूसरे वाले में टी आया है और एल भी आया है, तो एल तो दो हो चुका, टी के लिए यहाँ पर एक लिखा गया है और टी के लिए यहाँ पर भी एक आया है, इसका मतलब टी यहाँ पर से एक हो गया। अगर टी एक हो जाएगा तो आई अपने आप तीन हो जाएगा। समझ गए आप? ठीक है, एल टी आई यहाँ पर से डिसाइड हो गया। अब यहाँ पर देखिए फ्लाई में हमको एल मिल गया है, एल के लिए कोड क्या है टू, और टू यहाँ पर भी आ रहा है, टू यहाँ पर भी आ रहा है, तो यही दोनों ऑप्शन में से हो सकते हैं। लेकिन अभी हमें एफ निकालना है और वाई निकालना है। अब एफ निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए ई और एफ दोनों आ रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पर ई आ रहा है, तो इसमें से एक चीज़ कॉमन होगी, एक और दो तो आपने डिसाइड कर लिया और चार पाँच में से डिसाइड करना है, तो ई दोनों जगह आ रहा है और दोनों जगह पर चार आ रहा है, इसका मतलब ई चार हो जाएगा। अगर ई चार हो गया तो एफ अपने आप पाँच हो जाएगा। तो पाँच से स्टार्टिंग करनी पड़ेगी, पाँच दो सात, यही सही हो जाएगा। वाई के लिए अगर आपको निकालना चाहें तो आप लास्ट वाले से वाई सात निकाल सकते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए जो उल्टा त्रिभुज का अभिप्राय है पहली संख्या को दूसरी संख्या के तीन गुने से जोड़ने से है, तो इसका इस समीकरण का मान आपको निकालना है। अच्छा क्वेश्चन है, चलिए करने का प्रयास करिए। देखिए सबसे पहले आपको चार और पाँच को पहली और दूसरी संख्या मानना है, कोष्टक के अंदर को पहले हल करेंगे तो पहली संख्या को दूसरे के तीन गुना, मतलब दूसरी संख्या पाँच है उसका तीन गुना पाँच तेईस पंद्रह को जोड़ने मतलब जोड़कर निशान लगा दीजिए चार, मतलब कोष्टक के अंदर जो बनेगा वो उन्नीस बनेगा। अब उन्नीस और फिर से ये उल्टा जो त्रिभुज बना है और फिर सिक्स, तो ये पहली संख्या ये दूसरी संख्या हो गई, तो दूसरी संख्या का फिर तीन गुना करना है तो छत्रीस का अठारह, उन्नीस प्लस अठारह करना पड़ेगा। भाई दूसरी संख्या के तीन गुने से जोड़ना है ना त्रिभुज का अर्थ, तो उन्नीस और अठारह जोड़ेंगे तो अठारह अठारह छत्तीस एक सैंतीस। कौन सा ऑप्शन सही होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, इस पैटर्न को आपको ध्यानपूर्वक देखना है और इसका उत्तर देना है कि तीसरा का क्या पैटर्न बनेगा।
अभी आप सिर्फ प्रश्नों को समझिए, क्योंकि उत्तर नीचे लिखे गए हैं, इनको कहीं पर लिख लीजिए, क्योंकि एक साथ आपको सब कुछ नहीं दिख पाएगा। ठीक है, उत्तर देख लीजिए, फिर प्रश्न को हम आपको ध्यान से समझाते हैं। अब प्रश्न को पहले आप समझिए, उसके बाद ही उत्तर निकालने का प्रयास करिएगा। यहाँ पर देखिए ये समीकरण कैसे बन रहा है, इसको ध्यान से देखेंगे आप। ऊपर वाला चतुर्भुज है बाहर का, तो चार लिख दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए अंदर ये त्रिभुज के अंदर पी लिखा गया ना, तो तीन भुजाएँ, तो तीन प्लस पी। अब क्यू को चार भुजा के अंदर रखा गया तो चार प्लस पी, और आर को भी चार भुजा के अंदर रखा गया तो चार प्लस आर, ठीक है। इसी प्रकार समझ लीजिए, बाहर वाला पाँच है तो पाँच से मल्टीप्लाई करना है पूरे पद में। अंदर की बात करेंगे, चार भुजा के अंदर तीन रखा गया तो चार प्लस तीन, तीन भुजा के अंदर दो लिखा गया तो तीन प्लस दो, और पांच भुजा के अंदर पाँच लिखा गया है तो पाँच प्लस पाँच, अगर अंदर वालों को सबको जोड़ करके पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ दस आएगा। उसी हिसाब से अब आपको इसको करना पड़ेगा। बाहर की भुजा कितनी है, छः, ठीक है। अब अंदर की बात करेंगे कोष्टक में, इसको लिखना पड़ेगा आपको, अगर चार को लिखना है तो सिक्स प्लस चार, प्लस का निशान लगाइए। अगर दो को लिखना है तो चार प्लस दो, क्योंकि चार भुजा उसके बाहर है। इसके बाद तीन को लिखना है तो पाँच प्लस तीन। अब अगर आप इसको निकालना चाहेंगे ये क्या आएगा, सबसे पहले अंदर वालों को जोड़ लीजिए, छः चार दस, छः पाँच तीन आठ, आठ छः चौदह दस चौबीस, और चौबीस में छः का मल्टीप्लाई करेंगे तो छः चौको चौबीस, छः दूनी बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस आ जाएगा। तो पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। समझ गए? पैटर्न ऊपर से आपको बताया है कैसे आपको करना है, नीचे आपको उत्तर निकालना था। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर एक संवाद लिखा गया है। डेवी ने कहा है मेरी माँ के द्वारा बनाया गया हर पैन केक स्वादिष्ट होता है। ठीक है, ये डेवी ने कहा, जबकि जोन्स जो है उसने कहा यह सच नहीं है, आपके पिता के द्वारा बनाया गया कई पैन केक भी स्वादिष्ट होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जोन्स का डेवी के कथन के बारे में स्पष्ट तौर पर क्या कहना है? केवल डेवी की माँ स्वादिष्ट पैनकेक बनाती हैं, डेवी की माँ द्वारा बनाए गए कुछ पैनकेक स्वादिष्ट नहीं हैं, डेवी के पिता बिल्कुल नाबालिग हैं, डेवी की माँ स्वादिष्ट पैनकेक बनाती हैं। तो यहाँ पर से क्या आपको स्पष्ट तौर पर नजर आ रहा है? देखिए केवल इसने लगा दिया, इसलिए मेरे हिसाब से पहला वाला कथन जो है वो गलत होना चाहिए, लेकिन रेलवे ने इस ऑप्शन को सही किया है। केवल डेवी की माँ स्वादिष्ट पैनकेक बनाती हैं, ये दोनों कथनों से स्पष्ट कर स्पष्ट कर रहा है। जबकि जोन्स ये कह भी रहा है कि उसके पिता के द्वारा कई पैनकेक जो हैं स्वादिष्ट बनाए गए हैं, इसलिए आप नहीं कह सकते हैं कि केवल डेवी की माँ ही स्वादिष्ट पैनकेक बनाती है, क्योंकि पिता भी बनाते हैं लेकिन वो सारे नहीं बनाते। यहाँ पर हर लिखा है वो कई पैनकेक भी स्वादिष्ट होते हैं, मतलब वो ढेर सारे बनाते हैं लेकिन उसमें से कई भी स्वादिष्ट निकलते हैं। तो केवल लगा देने से उसकी डेवी की माँ ही स्वादिष्ट पैनकेक बना सकती हैं, ऐसी बातें ये स्पष्ट नहीं हो रही हैं। मेरे हिसाब से ये प्रश्न का उत्तर जो है वो रेलवे द्वारा गलत दिया गया। आप अपना तर्क रख सकते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है, कथन और निष्कर्ष से क्वेश्चन आया है। कथन को आपको ध्यान से पढ़ना है। कुछ गेंदें उछलती हैं और सभी गेंदें कंपन करती हैं। निष्कर्ष आपको बताना है क्या आपको सही लग रहा है। देखिए कुछ गेंदें हैं जो उछल रही हैं, सभी गेंदें कंपन कर रही हैं, मतलब गेंद जो है वो सारी की सारी कंपन कर रही हैं, लेकिन उनमें से कुछ गेंदें जो हैं वो उछल भी रही हैं। ठीक है, समझ गए। अब निष्कर्ष देखते हैं। यहाँ तक कि जो गेंदें उछलती नहीं हैं वो भी कंपन कर रही हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि गेंदें तो सारी कंपन कर रही है ना, जो उछल भी नहीं रही है वो भी कंपन कर रही है, बिल्कुल सही है। जो गेंद उछलती नहीं, जरूरी नहीं कि वो कंपन करती हों, ऐसा नहीं है, कंपन तो सभी कर रही हैं, जो उछल नहीं रही है वो भी कंपन कर रही है, इसलिए पहला सही है और दूसरा गलत है, तो पहला ही पालन करेगा, पहला वाला निष्कर्ष तो तीसरे ऑप्शन में लिखा गया है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए चिन्ह परिवर्तन किया गया है, प्लस की जगह पर भाग, माइनस की जगह पर जोड़, मल्टीपल की जगह पर घटाना और भाग की जगह पर गुणा आपको किया गया। तो चलिए समीकरण में रखते हैं जहाँ जहाँ पर चिन्ह परिवर्तन करने हैं और उत्तर निकालने का प्रयास करते हैं। देखिए यहाँ पर मल्टीपल के जगह पर क्या रखना है, घटाना, एक कोष्टक में बंद कर देते हैं, माइनस के जगह पर प्लस रखना है और भाग की जगह पर गुणा रखना है। ठीक है, ये भी बात ध्यान रखिएगा। और प्लस की जगह पर इसने भाग कहा है और माइनस की जगह पर जोड़ है, बिल्कुल सही है। और नीचे वाला जो बटे एक है ना, मतलब भाग की जगह पर गुणा का है, तो मल्टीपल में एक होगा तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा, तो नीचे वाले एक को छोड़ दीजिएगा। अभी सबसे पहले कोष्टक के अंदर को हल करते हैं, ये तो दो बन जाएगा, प्लस छः दूनी बारह बन जाएगा और भागे में करना है पाँच दो सात, ठीक है, तो चौदह बटे सात बनेगा, मतलब दो आ जाएगा। तो अगर चिन्ह परिवर्तन करेंगे तो इसका उत्तर आपको दो मिलेगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। बीस नंबर क्वेश्चन है, चार शब्द आपको दिए गए, कुटिया, मांद, बिल और मकड़ी का जाला। ठीक है, तो यहाँ पर बताना तीन एक प्रकार से समान है जबकि एक असंगत है। कैसे आप सही करेंगे? देखिए मांद, बिल और मकड़ी का जाला जो है ये जीव जंतुओं के रहने के स्थान है, जबकि कुटिया जो होता है वो मनुष्य के साधु संतों के रहने का स्थान होता है। तो कुटिया अलग होगी, कुटिया जो है मनुष्य के रहने का स्थान है, बाकी जीव जंतु के रहने का स्थान है, तो तीन अलग होंगे, एक इससे भिन्न होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, कथन में कहा गया एक्स ने चाक से ब्लैक बोर्ड पर समीकरण हल नहीं किया। अब धारणाएं बताइए क्या आपके हिसाब से सही है। मतलब एक्स ने चाक लेकर के ब्लैक बोर्ड में समीकरण हल नहीं किया, बस इतनी ही बात आपको मालूम है। धारणा में इसने कहा है समीकरण एक कागज पर हल किया गया था। आप कैसे कह सकते हैं कि कागज पर हल किया गया था? वो हाथ पर भी हल कर सकता था। आप ये नहीं कह सकते कथन को देख करके कि कागज पर किया होगा। एक सौ द्वारा समीकरण को ब्लैक बोर्ड पर मार्कर से हल किया गया। जरूरी नहीं कि मार्कर से हल किया गया हो, किसी और चीज़ से लिख सकता हो या फिर हल किया ही ना हो उसने। तो दोनों ही धारणा कथन को देख करके आप नहीं बता सकते हैं। बाकी अनुमान तो बहुत लगा सकते हैं, लेकिन सही जो बात है वो उस धारणा से निकल करके नहीं आएगी। तो कौन सा है? ना तो पहली धारणा ना तो दूसरी धारणा, कथन में निहित धारणा ही आपको बतानी है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, देखिए संबंध से फिर क्वेश्चन आया है। A B C D E F G H के बारे में संबंध आपको दिया गया है। प्रश्न काफ़ी बड़ा है, पढ़ने में समय लगेगा, इसलिए आपको हल करके इसके उत्तर बताने का प्रयास करते हैं। आप लोग भी लगाना स्टार्ट करिए, कितना उत्तर आ रहा है वीडियो को रोक करके आप उत्तर को देख सकते हैं। स्टार्टिंग होगी एच के पास से। एच जो है वो जी का पिता है, मतलब एच जो है ऊपर होगा, जी नीचे होगा। पिता हमेशा ऊपर होता है, उसका पिता उससे ऊपर होगा। पिता है इसका मतलब है कि ये प्लस कर देंगे, ठीक है। जेंडर में हम लोग फीमेल में माइनस करेंगे, मेल में प्लस कर देंगे। जी जो है एफ का इकलौता भाई है, जी जो है वो एफ का इकलौता भाई है, मतलब जी में प्लस कर देंगे, ये भाई हो गया। एफ ई की इकलौती ननद है, एफ जो है ई की इकलौती ननद है। अगर ननद की बात करेंगे तो ननद कैसे होगी? जब हम बात करेंगे शादी करवा देंगे ई के साथ में जी की, तो इसकी पत्नी जो है और जी की बहन जो है, एफ इसकी बहन हो जाएगी तो ननद लगेगी। एफ जो है एक ई की इकलौती ननद है तो एफ इसकी बहन होगी तो ननद लगेगी, सही बात है। ई डी की माँ है, जो ई है वो डी की माँ है, मतलब दोनों की पुत्र होगा कोई, ई और जी का कोई पुत्र होगा जिसका नाम है डी, और डी सी का भाई है तो डी सी का भाई भी हो गया, इसके बारे में प्लस लिख देंगे। अब क्या कह रहा है, बी एच का पिता है, बी जो है एच का पिता है, एक जनरेशन और ऊपर जाएंगे, इसका पिता हो गया। वह ए का पति है, कौन ए का पति है? बी, ए का पति हो गया। यदि एफ जो है अविवाहित है, मतलब जी की बहन जो है अविवाहित है, तो सी का ए से रिलेशन बताना है। सी क्या लगेगा ए का? तो सी लगेगा ए का बेटे का बेटे का बेटा। देखिए बेटे, इसका बेटा ये होगा, उसका बेटा जी होगा, उसका बेटा सी होगा, तो बेटे का बेटे का बेटा ये हो सकता है। कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तीसरा वाला ऑप्शन सही होगा। वैसे जेंडर डिसाइड नहीं है, फिर भी ऑप्शन के हिसाब से आप इसको तीसरा वाला ऑप्शन को सही करते हैं। सी का ए से संबंध होगा, बेटे का बेटे का बेटा, तीसरा ऑप्शन सही होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में 924 को दे लाइक टमाटो लिखा जाता है 935 को वी लव टमाटो लिखा जाता है और 956 को टमाटो लव मैंगो लिखा जाता है। तो मैंगो के लिए किस अंक का उपयोग करेंगे? आसान सा क्वेश्चन है, उससे भी आसान है जो इसके पहले आया था। देखिए यहाँ पर टमाटो लिखा गया है और यहाँ पर टमाटो, दो जगह टमाटो है, ठीक है। तो टमाटो के लिए दोनों जगह पर न्यूमेरिकल वैल्यू कॉमन आएगी, नाइन और नाइन, तो टमाटो नाइन हो गया, ठीक है, टमाटो यहाँ पर से नाइन हो गया। अब अगर टमाटो नाइन हो गया तो यहाँ पर लव और टमाटो आ रहा है, यहाँ पर भी लव और टमाटो आ रहा है, मतलब नाइन तो हो गया टमाटो के लिए और पाँच और छः में से पाँच भी यहाँ पर आ रहा है, पाँच भी यहाँ पर आ रहा है, इसका मतलब लव हो गया पाँच। अगर लव पाँच हो जाएगा तो मैंगो कितना होगा? मैंगो आसानी से छः हो जाएगा। तो मैंगो कोड आपसे पूछा था तो छः ऑप्शन लास्ट वाले ऑप्शन रखा गया। इस हिसाब से ये उससे भी आसान क्वेश्चन हो गया, क्योंकि इसमें दे लाइक टमाटो बड़े बड़े लेटर्स की आपको शब्द निकालने हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, चार आपको अक्षर समूह दिए गए हैं, तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और एक असंगत है, तो असंगत की आपको पहचान करनी है। चलिए ये सारे आसान क्वेश्चन है, इनको जल्दी से लगाने का प्रयास करिए। S S R Q P, अगर एस आर क्यू पी को देखेंगे, एस हमारा उन्नीस होता है, आर हमारा अठारह होता है, क्यू सत्रह और पी सोलह, तो एक एक कम कर रहा है, उन्नीस अठारह सत्रह सोलह, एक एक स्थान पीछे की ओर जा रहा है। उसी प्रकार से एक्स जो होता है वो चौबीसवें स्थान पर, डब्लू तेईसवें स्थान पर, वी जो होता है वो एक्स डब्लू वी बाईसवें स्थान पर और टी जो होता है वो बीसवें स्थान पर आ जाता है, तो इसने एक स्थान छोड़ दिया है, तो असंगत कौन सा होगा? दूसरा वाला ऑप्शन असंगत होगा, ठीक है। एक एक पीछे की ओर जाएंगे तो वी के बाद में यू आना चाहिए ना, इसने वी के बाद में टी लिख दिया है, बाकी को देख लीजिएगा। दूसरा वाला ऑप्शन जो है असंगत आपको मिल गया, आगे बढ़ जाइए। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, किसी कोड भाषा में अनश्योर को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में Y N Y H M को किस प्रकार से आप लिखेंगे? चलिए सबसे पहले आपको अल्फ़ाबेट के जितने लेटर हैं उनके स्थान आपको मालूम होने चाहिए। ये क्वेश्चन थोड़ा से घुमाया गया है, फिर भी समझने का प्रयास करिएगा। यू का स्थान होता है इक्कीसवां स्थान, एन का स्थान होता है, बात करेंगे चौदह स्थान, एस का स्थान जो होता है अल्फ़ाबेट में उन्नीसवां स्थान। इसी प्रकार से तीन लेटर से समझते हैं। ई जो होता है अगर उसके स्थान की बात करेंगे तो ई पाँचवें स्थान पर होता है, एल की बात करेंगे एल बारहवें स्थान पर, और जी जो होता है हमारा सातवें स्थान पर। अगर आप इन तीनों को जोड़ें तो ये भी बनेगा छब्बीस, ये भी बनेगा छब्बीस और ये भी बनेगा छब्बीस। तो इस प्रकार से आपको लेटर्स रखने हैं कि उनका योग जो है छब्बीस बने।
जिस हिसाब से अगर आप वाई एन वाई को बात करेंगे तो वाई होता है पच्चीस, पच्चीसवें स्थान पर, एन होता है चौदहवें स्थान पर और वाई होता है पच्चीसवें स्थान पर। तो 26 बनाना है तो इसके नीचे एक लेटर वाला ए लिख सकते हैं। अब अगर इसको 26 बनाना है तो इसके लिए आपको 12 लेटर वाला लिखना पड़ेगा, जो 12 स्थान पर होगा, 12 स्थान पर एल होता है। फिर यहाँ पर आपको एक लेटर वाला लेना पड़ेगा, ए लेना पड़ेगा। तो ए एल ए जहाँ से स्टार्टिंग होगी उसी को आप ले लीजिए, तो तीन लेटर से आप इसका उत्तर को नि-, निकाल सकते हैं। तो अलार्म जो होगा वो इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, समझ गए आप। 26 आना चाहिए अल्फ़ाबेट के न्यूमेरिक वैल्यू का योग। 26 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आपको ध्यानपूर्वक कुछ पैटर्न दिया गया है और प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आपको बताना है बीच में कौन सी न्यूमेरिक वैल्यू आएगी। ठीक है, अभी थोड़ा जूम करते हैं, आपको स्पष्ट तौर पर दिखने लगे। चलिए करने का प्रयास करिए। सबसे पहले देखिए आप क्या करिए, 9 और 7 किनारे किनारे वाले को मल्टीपल कर लीजिए, नौ सते तिरसठ, और इस किनारे किनारे को ऊपर नीचे वाले पाँच तीन पंद्रह को अगर घटाएंगे तो 48 निकल आएगा। मतलब किनारे किनारे वाले को मल्टीपल करके घटा लीजिए। उसी प्रकार से नौ छक्का चौवन, सात त्रिक इक्कीस घटाएंगे तैंतीस आ जाएगा। ठीक है, अब लास्ट वाला बचा है आठ छंग अड़तालीस और सात पना पैंतीस घटा लेंगे, कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका पहला वाला उत्तर जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। पैटर्न को समझ लीजिए पहले दोनों में से, फिर आराम से प्रश्न को लगा लीजिए। आज का देखिए हमारा लास्ट नंबर क्वेश्चन है, आज का 27 क्वेश्चन होगा। इस सेट में लगभग 27 ही क्वेश्चन आपको दिए गए थे और इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है, इसको लगाने का प्रयास करिए और प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह पर जो संख्या है उसको आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये प्रश्न मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ, देखते हैं कितने लोग इस प्रश्न को लगा पाते हैं। नहीं आएगा तो नेक्स्ट वाले वीडियो में बताएंगे। इन 27 प्रश्नों में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। आशा करते हैं कम से कम आप 22 से 24 क्वेश्चन तक सही करें, तब आपकी REASONING अच्छी मानी जाएगी। हम आपको group D की भी REASONING करा रहे हैं 2018 वाले पेपर की, और NTPC CBT 1 नए वाले REASONING करा रहे हैं। तो आप जिस प्रकार की REASONING करना चाहते हैं वैसे ही आप करने का प्रयास करिए। कुछ भी करके प्रैक्टिस करके आपको नंबर लाना है NTPC CBT 2 में और railway group D 2022 के एग्जाम में। समझ गए आप? तो इसका उत्तर दीजिएगा। 27 में से आपने कितने प्रश्न किए हैं इससे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका ये पार्ट नंबर 6 था एनटीपीसी वाले का। ठीक है, group D वाला अलग चल रहा है, उसको भी आप लोग देख लीजिएगा। REASONING के अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चन आप कराए जा रहे हैं, तो आप लोग लगातार जुड़े रहिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। किसी प्रश्न में डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।